अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं कैरमल क्रंच में केक बना रही हूँ। अच्छा कैरमल क्रंच जब कहता है ना कोई कस्टमर तो उसके साथ उनको हमें कुछ क्रंच ऐड करके देना तब कुछ लोग आलमंड्स ऐड कराते हैं, कुछ लोग जो हम चीनी मेल्ट करके कैरमल बनाते हैं ना विदाउट एडिंग एनी क्रीम उसको जब हम ठंडा कर लेते हैं तो फिर वो टॉफ़ी की फॉर्म में आ जाती है तो कुछ को वो चाहिए होता है। तो अब इनको मैंने जब पूछा तो इन्होंने मुझे कहा कि आप देख लें, जो भी ऐड कर दें। तो फिर मैंने क्या किया कि जो हमारे बादाम थे, उनके ऊपर मैंने चीनी को मेल्ट करके डाला और उसके बाद फिर मैंने उसे बारीक बारीक तोड़ लिया। वो फिर मैंने इनके केक के दरमियान में ऐड किया एज़ क्रंच। क्योंकि अकेले बादाम भी मुझे पर्सनली इतने अच्छे नहीं लगते, वो अजीब ही अलहदा ही उनका टेक्सचर आ रहा होता है और अकेला वो कैरमल जो है वो भी अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए फिर मैंने दोनों को इस तरीके से बना के ऐड कर दिया। तो ये बेटर लगता है। मुझे पर्सनली क्रंच पसंद नहीं है केक में, मुझे अपने केक में ख़ुद खाने के लिए चॉकलेट चिप्स इस तरह की कोई भी चीज़ें अच्छी नहीं लगती। आ, कुछ लोगों को पसंद होता है लेकिन मुझे पसंद नहीं है पर्सनली। इस केक को कवर करने के लिए मैंने Swiss meringue butter cream use की थी, उसकी रेसिपी चैनल पे अपलोडेड है, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। नॉर्मली मैं इस मौसम में या तो गनाश यूज़ करती हूँ या फिर अमेरिकन बटर क्रीम, लेकिन कस्टमर को Swiss Meringue Buttercream ही चाहिए थी तो फिर मैंने Swiss meringue butter cream use की इसके ऊपर। ये केक का जो डिज़ाइन है ये मेरा ही एक केक डिज़ाइन उन्होंने देख के मुझे कहा था कि ये बना दें। ये मैं थर्ड टाइम I guess ये केक का ये वाला डिज़ाइन बना रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं इसको आज रिकॉर्ड भी कर लेती हूँ। इसके ऊपर हमने वाइट चॉकलेट से हार्ट्स भी बना के यूज़ किए थे। इस तरह से वाइट चॉकलेट को मेल्ट किया मैंने और इस मोल्ड में डाल के ये हार्ट्स हमने सेट कर लिए फ्रिज में, और फिर इसके बाद जब अप्लाई करने का टाइम आया था तो तब मैंने इनको फ्रिज से निकाल के केक पे अप्लाई कर दिया था। इसके अलावा हमने वाइट चॉकलेट से इस पर ड्रिपिंग भी करनी है, वो भी मैंने सिंपल मेल्टेड चॉकलेट से ही कर दी थी। मैंने उसके लिए गनाश नहीं बनाई थी, सिर्फ मेल्टेड चॉकलेट से ही कर दी थी। फाइनल कोट किया केक का और उसके बाद जब वो सेट हो गया तो फिर उसके बाद मैंने मेल्टेड चॉकलेट से उसकी ड्रिपिंग कर दी, सिंपल स्पून से ही, छोटे वाला चम्मच लेके, ताकि बहुत ज़्यादा चॉकलेट एक जगह पे ना गिरे। अच्छा, जब आपने गनाश से या फिर मेल्टेड चॉकलेट से ड्रिपिंग करनी है तो आपने ये ध्यान रखना है कि वो बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म ना हो। बिल्कुल आपने चूल्हे से उतारी और ड्रिपिंग शुरू कर दिया, ऐसा नहीं करना। आपकी क्रीम, बटर क्रीम जो भी होगा वो मेल्ट हो जाएगी और वो बड़ा ही एक डिज़ास्टर सा क्रिएट हो जाएगा। अब मैंने मेल्टेड चॉकलेट यूज़ की थी तो मैंने उसको बिल्कुल ठंडा कर लिया था, बिल्कुल वो रूम टेम्परेचर पे आ गई थी जब मैंने उससे ड्रिपिंग की थी। इसके अलावा इस पर हमने फ़्लावर्स यूज़ किए थे, आर्टिफिशियल फ़्लावर्स यूज़ किए थे। आर्टिफिशियल फ़्लावर्स मुझसे बहुत लोग पूछते हैं जब भी किसी केक पे मैं अप्लाई करती हूँ कि आप कहाँ से ख़रीदती हैं। मैं लोकल मार्केट से ख़रीदती हूँ। पहले मुझे भी समझ नहीं आती थी कि ये जो लोगों ने इतने प्यारे प्यारे फूल लगाए होते हैं ये कहाँ से ख़रीदते हैं। थोड़ा सा आपको अपनी मार्केट में घूमना पड़ेगा। अगर आप फैसलाबाद से हैं तो ये जो इस पर मैंने फ्लावर्स यूज़ किए हैं वो मैंने झाल से मंगवाए थे। कोई वहाँ पे आर्टिफिशियल फूलों की दुकान है, मैं ख़ुद वहाँ पे नहीं गई हूँ, नौ नंबर गली में है और मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि वो कहाँ पे है उस गली के अंदर, क्योंकि मैं अपने राइडर से ही मंगवाती हूँ। अच्छा, ये इस तरह से मैंने ड्रिपिंग कर ली थी चम्मच के साथ ही। आप चाहें तो पाइपिंग बैग में ऐड करके कर लें, आ, मुझे इस तरह से इजी लग रहा था, मैंने इसी तरह से कर ली। अच्छा, उसके बाद फिर इसके ऊपर कुछ रोज़ेट्स हमने बनाए थे। इन रोज़ेट्स के अंदर ही हम अपने जो वाइट चॉकलेट के हार्ट्स बनाए हैं ना, वो ऐड करेंगे। इसके फ्रंट पे हमने कुछ पर्ल्स लगाने हैं वाइट कलर में और गोल्डन कलर में। मेरे वाइट कलर में जो फोर एम एम के पर्ल्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। मैं पर्ल्स अपने मंगवाती हूँ, वाइट कलर के जो पर्ल्स होते हैं वो मैं बेकर सप्लाई से मंगवाती हूँ। उनकी वेबसाइट भी है, लेकिन मेरे पास नंबर है, उन्होंने मुझे ख़ुद ही मैसेज कर दिया था, जिसे प्रमोशनल मैसेजेस करते हैं ना, क्योंकि ज़ाहिर है जब हम अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं तो उसमें नंबर भी देते हैं, तो फिर वो प्रमोशनल मैसेजेस के लिए आपको मैसेज कर देते हैं। तो फिर मैं व्हाट्सएप पे ही ऑर्डर कर देती हूँ, आप वेबसाइट पे कर दें। बेशक नंबर अगर चाहिए हो किसी को तो मुझसे कमेंट में पूछ लें, मैं नंबर भी सेंड कर दूँ। कुछ लोग मुझसे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करते हैं, अगर उनको कुछ किसी भी तरह की हेल्प चाहिए हो, I am always here. मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जल्दी से जल्दी रिप्लाई करूँ, लेकिन प्लीज़ एक फ़ेवर कर दिया करें, आप लोग मुझे कॉल मत किया करें। कॉल मैं हर वक्त नहीं ले सकती, मैं कस्टमर्स की भी कॉल्स नहीं लेती, मैं उनसे भी मैसेज पे ही बात करती हूँ। तो काइंडली कॉल मत किया करें, क्योंकि मैं घर से काम करती हूँ, हर वक्त अवेलेबल नहीं होती। मैसेज की और बात होती है, उस पर आप जैसे ही फ्री होते हैं अपने हिसाब से आप रिप्लाई कर देते हैं। तो प्लीज़ इस बात को थोड़ा सा समझें, कॉल्स मत किया करें। आर्टिफिशियल फ्लावर्स में तो ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जो मैं बेबीज़ ब्रेथ लगा रही हूँ क्योंकि फ़्रेश होते हैं, तो इनके जो स्टेम्स थे उनको मैंने स्कॉच टेप से अच्छे से कवर कर दिया था कि किसी भी तरह से ये केक को टच ना हो, केक में इनका कोई किसी तरह का जायका नहीं जाए। और जी उसके बाद मैंने एक आर्टिफिशियल मैकरॉन लगाया था फॉन्डेंट से बना के, और कुछ गोल्डन दो बॉल्स लगा दी थी, और उसके साथ ही हमारे केक का लुक जो है वो कंप्लीट हो गया है। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you so much for watching. I'll see you tomorrow with another video inshallah. Allah Hafiz.